ग्यारह दिन सिर्फ एक चम्मच घी में भून कर खा लो, पूरी जिंदगी बुढ़ापा, कमजोरी, अनिद्रा, थकान, कमजोर आंखें, कैल्शियम की कमी, हड्डियों की कमजोरी, शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे। दोस्तों आपने लगातार ग्यारह दिन तक इसका सेवन करना है और इसके एक चम्मच को आपने घी में भूनकर इसका सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि पूरी जिंदगी आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। दोस्तों आपके चेहरे पर नया ग्लो और चमकदार त्वचा बनी रहेगी। दोस्तों आपका चेहरा ग्लो करेगा। दोस्तों आप सत्तर की उम्र में भी पच्चीस साल जैसे दिखाई देंगे। दोस्तों वही आपके अंदर चुस्ती फुर्ती ताकत रहेगी। दोस्तों कमजोरी क्या है आप भूल जाएंगे, आपके पूरे शरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों आपको कभी थकान नहीं होगी, आप हमेशा चुस्ती और फुर्तीवान अपने आप को फील करेंगे। दोस्तों क्या आपको अनिद्रा की समस्या है और आप अपनी इस अनिद्रा की बीमारी का इलाज करना चाहते हैं? दोस्तों तब भी यह नुस्खा आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपकी ये अनिद्रा की बीमारी बिल्कुल सही हो जाएगी। और दोस्तों इस अनिद्रा की बीमारी के कारण ही हमारे शरीर में डेढ़ सौ तरह की बीमारियां लग जाती हैं। दोस्तों क्या आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है या आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हैं या आपके शरीर की हड्डियों से कट-कट की आवाज आती है, यानी कि आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी और हड्डियों की कमजोरी है। और दोस्तों या आपको जोड़ों या घुटनों का दर्द रहता है, आप हमेशा इस दर्द से परेशान रहते हैं, तो दोस्तों तब भी यह नुस्खा आपके लिए वरदान की तरह काम करेगा, क्योंकि यह नुस्खा आपके शरीर की कैल्शियम की कमी का इलाज करेगा, हड्डियों की कमजोरी को खत्म कर देगा, जिससे कि आपको हड्डियों से जुड़ा कोई भी दर्द नहीं होगा, ना आपको जोड़ों का दर्द होगा, ना घुटनों का दर्द होगा, ना ही आपके जोड़ों से कटकट की आवाज आएगी। इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। दोस्तों क्या आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है और आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं? दोस्तों तब भी यह नुस्खा आपके लिए वरदान की तरह काम करेगा। बस आपने इसके एक चम्मच को ग्यारह दिन तक घी में भूनकर सेवन करना है और इससे आपकी आंखों की रोशनी बढ़नी शुरू हो जाएगी और आपकी आंखों से हमेशा हमेशा के लिए चश्मा उतर जाएगा। दोस्तों क्या आपको डायबिटीज की बीमारी है और आप इस बीमारी से तो बचना ही चाहते हैं, साथ में इसके कॉम्प्लिकेशन का भी इलाज करना चाहते हैं। कॉम्प्लिकेशन में मुख्यतः शरीर की कमजोरी, क्योंकि दोस्तों आपको कोई भी डायबिटीज रोगी मिला होगा, आपने ये बात नोट की होगी, एक तो उनको बार बार भूख लगती है और दूसरा उनका शरीर बहुत जल्दी कमजोर हो जाता है। तो दोस्तों इस नुस्खे को लेने से एक तो उनकी ये बार बार भूख लगने की समस्या दूर हो जाएगी। दूसरा, उनके शरीर में कमजोरी नहीं आएगी और उनका शुगर लेवल भी कंट्रोल में बना रहेगा। दोस्तों, क्या आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल की आपको समस्या है या आपको डर रहता है कि आपको कहीं हार्ट ब्लॉकेज ना हो या आपको heart attack ना आ जाए? तो दोस्तों, तब भी यह नुस्खा आपके लिए वरदान की तरह काम करेगा, क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर का खून साफ हो जाएगा। खून में जो ये रक्त में बढ़ी हुई acidity थी उसका ये नुस्खा इलाज कर देगा, जिससे कि आपको कभी बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी। और जब आपको बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी तब आपको ना तो हार्ट ब्लॉकेज आएगी और ना ही heart attack आएगा। दोस्तों, ये नुस्खा आपके पेट की चर्बी को भी मक्खन की तरह पिघलाने का काम करेगा। दोस्तों, ना सिर्फ आपके पेट की चर्बी को पिघलाने का काम करेगा, यदि आपका शरीर कमजोर है तो उसको भी ताकतवर बनाने का काम करेगा। यानी ये नुस्खा आपके वेट को बैलेंस करने का काम करेगा। यदि आपको मोटापा है तो उसको कम करेगा और यदि आपका शरीर कमजोर है, पतला दुबला है तो उसको ताकतवर बनाने का काम करेगा। यानी दोनों ही व्यक्ति इसको ले सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको पेट में गैस, कब्ज या acidity की समस्या है या आप अपने पाचन तंत्र को मजबूत करना चाहते हैं दोस्तों, तब भी आप इसकी एक मुट्ठी, यानी कि जो आप एक चम्मच घी में भूनेंगे वो एक मुट्ठी के बराबर हो जाएगा भूनकर आप उसका सेवन हर रोज करें। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पाचन तंत्र की समस्या दूर हो जाएगी, आपका पाचन तंत्र मजबूत बन जाएगा, जो आप खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा और आपको पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा, कब्ज, गैस या acidity का। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इतनी चमत्कारी चीज है क्या। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये आपको सभी जगह से बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी, नजदीकी पंसारी की शॉप से, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंदर जो नंबर आप देख रहे हैं उस नंबर पर कॉल कर कर आप अपने घर पर ही दवा मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये चमत्कारी चीज है babool ki gond. दोस्तों, babool ki gond आपके या तो आपके घर में आपको मिल जाएगी या आपकी जो नजदीकी पंसारी या करियाना स्टोर से भी आसानी से मिल जाएगी। या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक है, वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों, आपने सबसे पहले क्या करना है, babool ki gond को हल्की सी धूप में सुखाना है, हल्की सी धूप इसको दिखानी है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच घी लेकर, शुद्ध गाय का घी लेकर आपने उसको किसी फ्राई पैन में डालना है और उसको गर्म करके इसका जो babool ki gond है उसका एक चम्मच उसमें डाल देना है और ये आपका भुन जाएगा। इसको आपको अच्छी तरह से भूनना है ताकि वो कच्चा ना रहे जो babool ki gond है, क्योंकि कच्चा गोंद नुकसान करेगा और भुना हुआ गोंद आपको नुकसान नहीं करेगा। ये पूरी तरह खिल जाएगा, जैसे कि ये हमारा आप देख रहे होंगे इस वीडियो में वो अच्छी तरह से खिला हुआ है। तो दोस्तों, ये हो गया नुस्खा आपका। आपने इसको हर रोज सुबह खाली पेट बासी मुंह आपने चबाना है और ऊपर से आप एक गिलास गुनगुना दूध पी लें। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आप बिल्कुल निरोगी बन जाएंगे। आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बहुत अधिक बढ़ जाएगी। दोस्तों, आपके शरीर की कमजोरी का इलाज हो जाएगा, आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा और आप इन सब बीमारियों से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को अपने घर पर आज ही बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।